इस वीडियो में हम बात करेंगे GT vs RR Dream11 prediction के बारे में, यानी गुजरात टाइटंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच में आईपीएल 2022 का जो qualifier 1 होगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट मैच ईडन गार्डन्स कोलकाता से। जो जीतेगी ये मैच वो जाएगी सीधा सीधा फाइनल में खेलने। लेकिन आज बारिश के संकट भी मंडरा रहे हैं, तो अगर बारिश हो जाती है तो बहुत प्रॉब्लम होगी, क्योंकि qualifier 1 मैच है, सुपर ओवर करवाया जाएगा। अगर मैच नहीं हो पाता और वो भी नहीं हो पाता तो I think Gujarat should get the advantage और उनको प्लेऑफ्स में भेजा जा सकता है, क्योंकि उनकी रैंक 1 थी जो पॉइंट्स टेबल रहा है उसमें लीग स्टेज में। लेकिन दोस्तों मैच हो, यही हम चाहते हैं। 2,51,000 लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ चुके हैं, उसको भी हम बता दें आपको, अगर आप नहीं जुड़े तो जल्दी से आ जाओ। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में लिंक है दोस्तों। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई किस बात का वेट है, यूट्यूब पे सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। जब आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे पीयूष अरोड़ा, आपको मेरी वीडियो देखने को मिलेगी। इस वीडियो में हमने पार्थिव सर साथ, आकाश चोपड़ा सर के साथ और इवन जतिन सप्रू सर के साथ क्या डिस्कशन हुई है आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट फाइनल मैच के बारे में भी बताया है कि कौन, इनफैक्ट क्वालिफायर मैच के बारे में बताया कि कौन फाइनल में जा सकता है, तो ध्यान रखना, ठीक है। ये वीडियो देख लेना। साथ में जिसे मैंने सब्सक्राइब किया हुआ है आप भी करके रखिएगा। जस्ट पीयूष अरोड़ा सर्च कर सकते हो यूट्यूब पे, आपको वीडियो मिल जाएगी। दोस्तों अगर मैं अब बताऊं इस मैच के बारे में, ईडन गार्डन्स कोलकाता की विकेट में क्या हो सकता है। जनरली देखोगे कोलकाता की विकेट स्टार्टिंग में बहुत अच्छी स्पिन को सपोर्ट करती थी, पिछले कुछ सालों में फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा सपोर्ट किया है, बट एक्चुअली ट्रू रियलिटी ये है कि दोस्तों आज होंगे ओवरकास्ट कंडीशंस, क्योंकि बारिश के चांसेस हैं, तो फास्ट बॉलर्स को स्विंग ज़्यादा मिलेगी, तेज़ हवाएं चलेंगी, ट्रेंट बोल्ट की हवाएं चलेंगी, मोहम्मद शमी की चलेगी, यश दयाल अच्छा कर सकते हैं, स्विंग बॉलर प्रसिद्ध कृष्णा अच्छा कर सकते हैं। तो ये चीज़ों का ध्यान रखना, सीमर फ्रेंडली कंडीशंस हो सकते हैं आज के मैच में। प्लस फ्रेश विकेट है तो बल्लेबाज भी ठीक कर सकते हैं, टिक जाएं तो, ठीक है। दोस्तों फरवरी 2022 में इंडिया वेस्ट इंडीज़ की सीरीज हुई थी, हम वो डिस्कस करेंगे पिच को जानने के लिए। आईपीएल में यहाँ पिछले 3 से 4 साल में कोई मैच नहीं हुआ। पिछले साल आपको पता है कुछ मैचेस मुंबई में हुए थे, कुछ मैचेस दिल्ली में, चेन्नई में, ऐसा कुछ हुआ था। उसके बाद फिर हम मूव कर गए थे यूएई, और इसके अलावा even last to last year जो पूरी लीग थी वो यूएई में हुई थी, उससे पहले भी यहाँ मैचेस नहीं हुए। सो पिछले 3 कुछ सालों में यहाँ मैचेस नहीं हुए हैं, तो बेस्ट जो यहाँ पे आप पिच को समझने के लिए देख सकते हो इंडिया वेस्ट इंडीज़ की फरवरी 2022 की सीरीज़। तीनों मैचेस इंडिया ने जीते थे। पहला मैच जीता था इंडिया ने चेस करके, दूसरे दोनों मैचेस में उन्होंने डिफेंड किया था स्कोर, ठीक है। विकेट्स गई थी पहले मैच में 11 में से 6 स्पिन को, दूसरे में 8 में से 5 स्पिन को। पीयूष भाई आप तो कह रहे थे विकेट ज़्यादा फास्ट को जाएगा, थर्ड मैच में देखो 14 में से 12 फास्ट को, ठीक है। यहाँ पे तीन तीन विकेट रॉस्टन चेस ले गए थे, बहुत अच्छी फॉर्म में थे, इसलिए स्पिन को काफ़ी अच्छी हेल्प आपको देखने को मिल रही है। विकेट्स 33 में से 20 फास्ट 13 स्पिन रही थी। ऐसा नहीं है कि स्पिन गेम से बाहर है, लेकिन इन टाइम पे बारिश के चांसेस नहीं थे ज़्यादा। आज बारिश के चांसेस हैं, जो ओवरकास्ट कंडीशंस फास्ट बॉलर्स को फेवर कर देता है।
सो रन वाइज अगर मैं बताऊं आपको, इस ग्राउंड पे शुभमन गिल ने कोलकाता से काफ़ी मैचेस खेले हैं, बारह मैच में तीन अर्धशतक है उनके, थ्री थर्टी फाइव रन हैं। रिद्धिमान साहा चौदह मैच में two seventy nine run, thirty one की एवरेज है, प्लेयर ये भी बढ़िया है, बंगाल से इन्होंने काफ़ी क्रिकेट खेली है अपनी, तो होम ग्राउंड प्लेयर हैं। संजू सैमसन सात मैच में दो अर्धशतक, मिलर छः मैच में एक अर्धशतक, यहाँ पे दोनों का एवरेज अच्छा है। हार्दिक पांच मैच यहाँ एक सौ बीस रन है, बटलर दो मैच में अस्सी रन, चालीस का एवरेज, रियान पराग एक मैच में फोर्टी सेवन इस ग्राउंड पे। बॉलिंग में देखो तो अश्विन दस मैच नौ विकेटें, हार्दिक पांच मैच छह, प्रसिद्ध कृष्णा दस मैच छह विकेटें, लेकिन कोलकाता से खेले हैं, काफी ध्यान रखना। राशिद चार मैच पांच, बोल्ट चार मैच पांच, यूजी चहल सात मैच पांच, तेवतिया एक मैच तीन, मोहम्मद शमी दो मैच दो और लॉकी फर्गसन तीन मैच एक विकेट इस ग्राउंड पे निकाले हैं। एक ही हेड टू हेड मैच हुआ है दोस्तों, इसी साल हुआ था, गुजरात ने वो मैच बहुत इजीली जीता था। हार्दिक पांड्या ने 87 नॉट आउट किए थे, बटलर ने 54 किए थे, Abhinav Manohar 43, Miller 31 not out. Wickets में यश दयाल और लॉकी फर्गसन को तीन तीन विकेट मिला था। वो परफॉर्मेंसेज मैंने यहाँ पर भी लिखे हुए हैं, आप यहाँ से भी देख सकते हो। बेसिकली 37 रन से गुजरात वो मैच जीत गया था। राजस्थान रॉयल्स की अगर दोस्तों हम player roles plus recent form देखें, कुछ ऐसा है, लेकिन मुझे नहीं लगता कुछ चेंज होना चाहिए। हम सीधा यहाँ चलते हैं जहाँ चौदह में से नौ मैच दोस्तों राजस्थान जीत के पॉइंट्स टेबल में रैंक टू पे रही है। बटलर का जो स्टार्टिंग का फॉर्म था भाई, बटलर ने पैंतीस सौ सत्तर, तेरह, चौवन, एक सौ तीन, एक सौ सोलह, आठ सिक्सटी सेवन, उसके बाद बाईस, तीस, सात, दो, दो। तो बटलर के जो लोएस्ट थ्री स्कोर्स रहे हैं वो पिछले थ्री मैचेस में रहे हैं, लेकिन बटलर भैया भी बटलर भैया हैं, थोड़ा सा स्टार्ट में अगर स्विंग इन ये शमी की निकाल गए तो बढ़िया रन कर सकते हैं। इनको लास्ट मैच में लॉकी फर्गसन ने बहुत बढ़िया यॉर्कर पे आउट किया था, इन्होंने चौवन रन मारे थे पिछले मैच में, ये जो आपको दिख रहे हैं गुजरात के सामने। जायसवाल आ गए हैं, जब से आए हैं फॉर्म में 68, 41, 59 अच्छा किए हैं, ठीक है। सैमसन लास्ट टाइम इस टीम के सामने रन आउट हो गए थे, बट प्लेयर बढ़िया है, इनके लिए इंपॉर्टेंट काम रहेगा फाइनल में। Sanju Samson has to give his best. Devdutt Padikkal second innings में कुछ फॉर्म नहीं दिखा पा रहे, फर्स्ट इनिंग्स में अच्छा कर रहे हैं, तो ये चीज़ देख के चलिएगा। शिमरॉन हेटमेयर है, काफ़ी की प्लेयर हैं और लास्ट मैच में वापसी करी, छह ही रन कर पाए, बट काफ़ी की प्लेयर हैं। रियान पराग हैं इंपॉर्टेंट अगेन, बारह पाँच आठ अठारह पाँच छप्पन तीन उन्नीस जीरो उन्नीस दस, स्कोरिंग कम है बट ये प्लेयर जिस टाइम पे आता है इतने ही स्कोर कर पाएंगे। मुझे लगता है कि दस से बारह बॉल ही मिल रही है उनको, जब मौका मिला छप्पन की और एक आधे मैच में ये फेल हुए थे। तो रियान पराग प्लेयर तो ठीक है बट मौका कम मिल रहा है, प्लस कैचिंग पोजीशंस में रहते हैं, सो स्मॉल लीग में लेना थोड़ा सा रिस्की रहता है, ग्रैंड लीग के लिए प्लेयर हैं। रवि अश्विन भाई तो स्मॉल लीग के ही प्लेयर हैं, चालीस नबाद रन कर दिए, विकेट ले लिया, आजकल बल्लेबाजी भी मिल रही है, so Ravi Ashwin is the key. Bowling में ट्रेंट बोल्ट, बोर्ड मुकोय, प्रसिद्ध कृष्णा और यूजी चहल एवरग्रीन, ये सभी आपको बॉलर्स बहुत बढ़िया दिखेंगे, लेकिन ओबोर्ड मुकोय की स्लोअर वंस क्या यहाँ पे चलेंगी, आई बिट डाउट दैट. तो मैं चाहूंगा कुलदीप सेन खेलें, बट राजस्थान रॉयल्स की मैनेजमेंट ये चेंज करेगी कि नहीं, ये मेरे ऊपर नहीं है। अगर बॉलिंग की बात करें दोस्तों तो यूजी चहल से स्टार्ट करते हैं, बेहतरीन बॉलिंग करी है, पर्पल कैप होल्डर अभी तक छप्पन ओवर डाले हैं चौदह मैचेस में, और इससे ज़्यादा डाल भी नहीं सकते यार, चार ओवर हर मैच में डाले हैं, छब्बीस विकेट निकाली है, तो चार ओवर इनके कंफर्म्ड है। लास्ट मैच में अगर आप देखोगे सातवां, ग्यारहवां, पंद्रहवां और उन्नीसवां ओवर डाला था। अब इनको एक ना एक ओवर डेथ में मिल ही जाता है, पंद्रह से बीस के मैच ओवर जो होते हैं वो एक स्पिनर को अगर मिले मैच में डेथ बॉलर्स में ही कंसिडर कर लेना चाहिए, क्योंकि स्पिनर अगर सोलहवें सत्रहवें ओवर में भी आ रहा है तो बहुत बढ़िया टाइम पे आ रहा है विकेट के लिए। तो यूजी चहल वहां पे ओवर डाल रहे हैं रेगुलर। प्रसिद्ध कृष्णा पास पंद्रह विकेटें हैं, second fourth sixteen eighteen over last match में डाला था। बोल्ट ने फर्स्ट थर्ड सिक्स्थ और ट्वेल्थ डाला था, तेरह विकेट इनके पास हैं। अश्विन पास ग्यारह विकेटें हैं। देन ओबोर्ड मकोई पास सात है, कुलदीप पास आठ है। मैं चाहूंगा, जिसे मैंने बोला कुलदीप आए, लेकिन अभी मैं श्योर नहीं हूं कि ओबोर्ड और कुलदीप में कौन खेलता है। पर्सनली मेरे हिसाब से ऐसी विकेट जो ईडन गार्डन की अभी है, शायद कुलदीप सेन बेहतर होंगे। लेकिन देखने वाली बात यह है, ओबोर्ड और कुलदीप में से जो भी खेले वो सीधा डेथ ओवर डालेगा, क्योंकि जब जब ये खेलते हैं ट्वेंटी ओवर जनरली यही डालते हैं। राजस्थान के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो दोस्तों आपको हर प्लेयर का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। लास्ट सीजन के स्टैट्स भी देख लो, कोई ज्यादा फर्क नहीं है, एक बार ही गो थ्रू करना चाहो तो। बाकी अब हम गुजरात की बात करते हैं, द टेबल टॉपर टीम, इनके भी player roles plus recent stats मैंने लिखे हुए हैं जस्ट बिफोर आईपीएल। Now 14 में से 10 मैच जीत के ये टीम ने बहुत बढ़िया किया है। शुभमन गिल का स्टार्ट तो बहुत अच्छा हुआ था, 84 96 की नॉक्स आए थे, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा फीके रहे हैं, मिडल में ठीक ठाक परफॉर्मेंस आया है, ठीक है। तो इस प्लेयर के पास चार हाफ सेंचुरीज है, देखोगे तो दस मैचेस, फोर्टीन मैचेस में दस मैचेस में फेल हुए हैं, लेकिन चार हाफ सेंचुरीज इनके पास है। रिद्धिमान साहा जब से आए हैं बहुत अच्छा खेले हैं, sixty eight, twenty nine, twenty nine, काफ़ी हद तक स्टार्ट्स मिले हैं और काफ़ी बढ़िया स्कोरिंग करा है। और अपने होम ग्राउंड बंगाल में ये काफ़ी खेले हैं कोलकाता के लिए, तो इनफैक्ट बंगाल के लिए कोलकाता में काफ़ी खेले हैं और आपको आज भी यही होता दिखेगा, अपने घर पे खेलेंगे। मैथ्यू वेड का I am actually bit doubtful, मुझे लगता है एक फास्ट बॉलर को लेके आ सकते हैं अल्जारी जोसेफ को, और हो सकता है वेड की जगह या साई सुदर्शन खेल जाएं। अदरवाइज कोई और इंडियन प्लेयर जैसे अभिनव मनोहर ने लास्ट टाइम राजस्थान के सामने अच्छा किया था, उनको भी मौका मिल सकता है। देन हार्दिक तो इंपॉर्टेंट रहेंगे ही, लास्ट मैच में फॉर्म भी दिखा दिया, sixty two not out. David Miller भी अच्छी फॉर्म में रहे हैं और सबसे बड़ी स्ट्रेंथ मुझे लगता है इनके लिए डेविड मिलर ही रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे इनका वीक पॉइंट हो सकता था, कोई ओवरसीज इनके पास ज़्यादा ऑप्शंस नहीं था, तो वहाँ डेविड मिलर ने अच्छा संभाल लिया। देन राहुल तेवतिया भी बहुत इंपॉर्टेंट है, रेगुलरली स्कोरिंग कर रहे हैं, नॉक्स अच्छा खेल देते हैं, राजस्थान के फॉर्मर प्लेयर हैं। राशिद, रवि श्रीनिवासन, साई किशोर, लॉकी फर्गसन, यश दयाल, मोहम्मद शमी की बॉलिंग फॉर्म कर रहे हैं। हो सकता है कि आर साई किशोर की जगह यहाँ साई सुदर्शन आ जाए डायरेक्टली नंबर थ्री पे और वेड की जगह अल्जारी जोसेफ। ये टीम अच्छी है और बॉलिंग इस टीम की स्ट्रेंथ है। और बॉलिंग की बात करें तो राशिद खान भाई, इन्होंने भी लगभग पूरे ओवर किए हैं, अठारहवां विकेट इनको मिली है, पांचवां, दसवां, पंद्रहवां, सत्रहवां ओवर लास्ट मैच में किया, बेंगलोर के आगे दो विकेट लिए थे। शमी अठारह विकेट लास्ट मैच में फर्स्ट थर्ड ओवर ही डाला था। फर्गसन बारह विकेट, बारहवां उन्नीसवां ओवर ही डाला था। थोड़ी सरप्राइज बॉलिंग करवाई थी गुजरात ने, बट वो सरप्राइज देते रहते हैं थोड़ा। यश दयाल नौ विकेटें, अल्जारी सात, हार्दिक पांड्या पास खुद चार विकेटें हैं। लास्ट मैच में हार्दिक और रवि श्रीनिवासन साई किशोर खेले थे और ओवर भी उन्होंने डाले थे। गुजरात टाइटंस के भी फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप दोस्तों देख सकते हो, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। देन जीटी के लास्ट ईयर के परफॉर्मेंसेस देख सकते हो, ठीक है, ये भी क्रूशल चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन जो सबसे क्रूशल होती हैं वो होती हैं प्लेयर मैचअप्स। दोस्तों जॉस बटलर की बात करते हैं, 54 रन लास्ट टाइम इन्होंने किए थे गुजरात के सामने, लॉकी फर्गसन ने किया था बोल्ड इनको, बहुत तगड़ा बोल्ड। वैसे ये मोहम्मद शमी पे दो बार आउट हो रखे हैं, राशिद पे चार आउट हो रखे हैं, लॉकी फर्गसन पे एक बार ही हुए हैं। तो अब तीन प्रॉब्लम्स इनके लिए आ गई हैं, शमी, राशिद और लॉकी फर्गसन। स्पेशली राशिद खान इनको बहुत तंग करते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
यशस्वी जायसवाल राशिद के आगे एक बार आउट है, बाकी नॉर्मल। देवदत्त पडिक्कल राशिद के आगे एक बार, शमी के आगे नॉर्मल है, लॉकी फर्गसन पे दो बार, यश दयाल पे लास्ट टाइम पहली ही गेंद पे आउट हो गए थे, राहुल तेवतिया पे एक बार। तो क्रूशली देखोगे तो राशिद खान बटलर को तंग कर रहे हैं, राशिद खान इनको भी तंग कर रहे हैं, राशिद ने जायसवाल को भी आउट किया, तो राशिद की बन जाते हैं। लेकिन विकेट की नेचर ओवरकास्ट कंडीशंस में फास्ट बॉलर्स को सपोर्ट दे सकती है, तो देवदत्त पडिक्कल को फिर से यश दयाल तंग कर सकते हैं। Sanju Samson last time run out हो गए थे ग्यारह पे, बट टोटली देखोगे तो अच्छा खेले, इनके बॉलर्स को संभाला है। राशिद को रन जरूर स्लो किए हैं, बट कहीं ना कहीं संभाला है एक तरफ, आप ये भी कह सकते हो। ने मोहम्मद शमी को दो बार विकेट दिया और एक बार लॉकी फर्गसन को, including last match. Shimron Hetmyer 29 पे आउट हुए थे, मोहम्मद शमी की बॉल पे आई थिंक इनका कैच हुआ था। टोटली भी ये तीन बार मोहम्मद शमी पे आउट हुए हैं, राशिद पे चार बार और लॉकी फर्गसन पे एक बार। तो अगर आप नोट करोगे राशिद खान ने सभी को लगभग बड़े प्लेयर्स को आउट किया है इस टीम के, स्पेसिफिकली हेटमेयर को तीन बार और बटलर को चार बार। तो ये आपको दिखाता है, इनफैक्ट हेटमी को भी चार बार, बटलर को भी चार बार, ये आपको दिखाता है कि बटलर और हेटमेयर को थोड़ा खतरा है राशिद खान से। अब गुजरात के प्लेयर्स देखोगे तो शुभमन गिल, इनको किन से खतरा है? इनको ट्रेंट बोल्ट से थोड़ा खतरा है, जिनको इन्होंने सौ के स्ट्राइक रेट से कम खेला है, एक बार विकेट भी दिया है, plus swinging condition overcast, Trent Boult could be dangerous दोस्तों। ग्रैंड लीग कैप्टन करना है सीधा ट्रेंट बोल्ट को। थर्टीन पे आउट हुए थे लास्ट टाइम रियान पराग पे, लॉन्ग ऑन पे कैच दे बैठे थे। रिद्धिमान साहा ट्रेंट बोल्ट पे विकेट है और यूजी चहल पे दो बार आउट हुए हैं, ठीक है। तो यूजी चहल थोड़ा सा तंग कर सकते हैं, ट्रेंट बोल्ट ने एक बार इनको भी किया है और ट्रेंट बोल्ट ने दो बार यहाँ हार्दिक को भी किया। पिछली बार आपको बता दूं जब जीटी और आरआर का मैच हुआ था, ट्रेंट बोल्ट इंजर्ड हो गए थे, ट्रेंट बोल्ट नहीं खेले थे। वहां पे भी आपको समझना होगा कि ट्रेंट बोल्ट का और इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है, क्योंकि इन्होंने जैसे सामने राशिद तंग कर रहे थे, यहाँ ट्रेंट बोल्ट तंग कर रहे हैं, ठीक है। डेविड मिलर, अश्विन और चहल पे तीन तीन बार आउट हुए हैं, मुकोई पे एक बार, बाकी फास्ट बॉलर्स को बढ़िया खेले हैं। इनफैक्ट लास्ट मैच में कुलदीप सेन की पिटाई कर दी थी पांच में, पांच गेंद में लास्ट ओवर में, सेकंड लास्ट ओवर था I think eighteen nineteen over, पांच इन्होंने गेंद खेली, बीस रन लगा दिए थे कुलदीप सेन की बॉलिंग पे। राहुल तेवतिया, प्रसिद्ध कृष्णा पे विकेट है, अश्विन पे विकेट है, निशम पे विकेट है। तो राहुल तेवतिया के एक्चुअली स्टैट्स नॉर्मल ही हैं, बट इनको जब जब मौका मिल रहा है ना परफॉर्मेंस दे जाते हैं। अभिनव मनोहर एक बार खेले हैं राजस्थान के सामने, 43 रन कर दिए और चहल पे आउट हुए थे। विजय शंकर का भी बता दिया, कुलदीप सेन पे आउट हुए थे और इनके और भी आप स्टैट्स देख सकते हो, बट इनके खेलने के चांसेस ना के बराबर हैं। मैथ्यू वेड ट्रेंट बोल्ट पे तीन बार विकेट, 2021 में ही तीनों बार आउट हुए थे, तो ये भी बता दिया मैंने। यूजी चहल पे एक बार विकेट और एक बार वनडे में भी यूजी चहल ने इनको आउट किया, तो टोटली यूजी चहल ने दो बार, ट्रेंट बोल्ट ने तीन बार इनको आउट किया है। तो ट्रेंट बोल्ट अगर आप देखोगे वेड को, हार्दिक को, रिद्धिमान साहा को, गिल को आउट कर चुके हैं, तो टॉप ऑर्डर को तंग कर रहे हैं। में आएंगे बटलर और साहा आपको दिखेंगे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, दोनों विकेट कीपर हैं और दोनों टॉप ऑर्डर के प्लेयर हैं। संजू सैमसन आपको मिडल ऑर्डर में दिख रहे हैं, वन डाउन पे लगभग आ जाते हैं, वैसे कई बार टू डाउन पे भी आते हैं। प्लेयर ये भी बढ़िया हैं और विकेट कीपिंग सेक्शंस के प्लेयर्स आज वैसे ही क्रूशल हो सकते हैं। तीनों में से तीनों को ही आप जनरली लेना चाहोगे।
दूसरी तरफ मैथ्यू वेड भी हैं, मैथ्यू वेड का खेलने का डाउटफुल है और खेलते भी हैं तो मैं ग्रैंड लीग के लिए ही रखूंगा। गुरबाज और यूरेल अभी नहीं खेल रहे। तो इन चार प्लेयर्स में दोस्तों आप किसको लेना चाहोगे? पहले तो आप बटलर को, साहा को और सैमसन को लेना चाहोगे, तीनों को मैंने ले लिया। अगेन बता देता हूँ, ओपनिंग पे बटलर हैं, ठीक है, और अच्छा परफॉर्मेंस दिया रेगुलरली, लास्ट टाइम भी इस टीम के आगे चौवन रन किए थे। साहा ओपनिंग प्लेयर प्लस विकेट कीपिंग भी हैं, ठीक है, और अपने होम पे खेलेंगे। सैमसन टीम के कैप्टन है, ओपनिंग पे नहीं है, ठीक है, वन डाउन पे आ सकते हैं, प्लस ये भी विकेट कीपिंग करेंगे। तो तीनों को मैंने रखा, टॉप ऑर्डर के प्लेयर हैं, प्लस जनरली ओपनिंग पे जो आते हैं वन डाउन पे आते हैं, स्कोरिंग का बेस्ट चांस रखते हैं। बल्लेबाजी में यहाँ पे मैंने शुभमन गिल को रखा है, ठीक है, मैंने यशस्वी जायसवाल को रखा है, ये मेरे पास दो रहेंगे ही, ये दोनों ओपनर हैं, ठीक है। अब देखो ओपनर्स को इस मैच में ड्रॉप भी आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि स्विंग हो सकती है, बट मैं दोनों ओपनर को भी रखा हूँ, देवदत्त पडिक्कल और मिलर में। मिलर का मुझे ज़्यादा चांस लग रहा है रन का, इसलिए मैंने मिलर को रखा है। पहली इनिंग्स होती है तो आप देवदत्त पडिक्कल को रख सकते हो, राजस्थान की अगर पहले बल्लेबाजी होती है, अदरवाइज आप मिलर को रखो तो ज़्यादा सेफ है, ये मेरी रिकमेंडेशन है। हेटमेयर को आप बिल्कुल रख सकते हो, स्पेशली अगर राजस्थान की पहले बल्लेबाजी हो, लेकिन राजस्थान की पहले बल्लेबाजी में हम देवदत्त को प्रेफर कर लेंगे, तो हेटमेयर को हम ग्रैंड लीग ऑप्शंस में रख लेते हैं, ठीक है। स्मॉल लीग में यही तीन प्लेयर रख रहा हूँ, अभिनव मनोहर, साई सुदर्शन, राजी, करुण नायर, गुरकीरत सिंह मान को नहीं रख रहा। बाय चांस साई सुदर्शन खेल रहे हैं तो आप मिलर की जगह साई सुदर्शन को भी कर सकते हो, ठीक है। ऑलराउंडर्स पे आते हैं, ऑलराउंडर्स में हार्दिक हैं, अश्विन है, तेवतिया, पराग, नीशम, बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर हैं, पर हम सबको नहीं ले सकते दोस्तों। हमने सबसे पहले हार्दिक पांड्या को लिया। हार्दिक पांड्या को लेने का रीज़न क्या है, हल्की सी ओवर भी डाल सकते हैं, बट बल्लेबाजी तो इनकी है ही, टू डाउन तक बल्लेबाजी कर लेते हैं। Last time 87 not out plus one wicket इन्होंने राजस्थान के आगे किया था, तो क्रूशल प्लेयर रहेंगे हार्दिक पांड्या, ठीक है। अश्विन का थोड़ा सा मैं डाउटफुल हूँ, लास्ट मैच में 40 भी किए, विकेट भी लिया, हमने टीम में भी लिया, लेकिन आज क्या अश्विन को लेना है, क्या फास्ट बॉलर के लिए ज़्यादा जाना चाहिए, थोड़ा सा यहाँ पे मैं कंफ्यूज हूँ दोस्तों, इसीलिए मैंने अभी अश्विन को नहीं रखा है। It's a big call, but मैंने अपनी टीम में नहीं रखा, प्लेयर क्रूशल हैं, ठीक है। राहुल तेवतिया को भी मैं नहीं ले रहा हूँ, थोड़ा सा बॉलिंग करने ही रहे, बल्लेबाजी नीचे आ रही है, रियान पराग फिनिशिंग कर रहे हैं, कैचेस से ज़्यादा पॉइंट दे रहे हैं, तो थोड़ा नीचे आ रहे हैं, तो मैं नहीं ध्यान रख रहा। नीशम, शंकर, मिचेल, गढ़वाल और कॉर्बिन बॉश मोस्ट लाइकली नहीं खेलेंगे। तो let's go to the bowlers now, ठीक है। बॉलर्स में आपको राशिद खान मिलेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप लेना चाहोगे। यूजी चहल मिलेंगे, बिल्कुल लेना चाहोगे, कंडीशन पेस बॉलर्स वाले हैं, तो ये चीज़ देखते हुए भाई बॉलिंग में मेरे को एक एक्स्ट्रा बॉलर चाहिए था, यही रीज़न है अश्विन को नहीं लिया। राशिद खान फाइव डाउन पे बल्लेबाजी भी कर रहे हैं, ये मत भूलिएगा, प्लस इनका मैचअप्स आपने देखे थे तगड़े हैं। यूजी चहल आपको पता है पंद्रह से बीस ओवर में एक से दो ओवर डाल देते हैं, जहां इनको विकेट मिल जाता है, इसलिए मैंने इनको रखा है। पेस बॉलिंग बैटरी में शमी है, बोल्ट है, प्रसिद्ध कृष्णा है, लॉकी फर्गसन है। यार ये सब प्लेयर ना बहुत मन है स्मॉल लीग में लेने का, लेकिन ले नहीं सकते। सो ग्रैंड लीग में एक फास्ट बॉलर गैलोर टीम बनानी ही बनानी है, जिसमें आप फास्ट बॉलर ज़्यादा रखो इस पिच पे।
और मैच छोटा भी हो सकता है, 20 से 12 ओवर का हो सकता है, 12 से 10 ओवर का हो सकता है, क्योंकि बारिश के चांसेस हैं। सो कंडीशंस पे डिपेंड करेगी हमारी टीम, इसीलिए आज टेलीग्राम पे जुड़ना मत भूलना। ढाई लाख लोग जुड़ चुके हैं तो कुछ बात तो होगी दोस्तों, ठीक है, जरूर जुड़ जाओ, कंडीशंस के हिसाब से ही टीम करेंगे। मैंने फॉर द टाइमिंग मोहम्मद शमी और ट्रेंट बोल्ट दोनों को टीम में रखा है। लॉकी फर्गसन और प्रसिद्ध कृष्णा ग्रैंड लीग के डिफरेंशियल प्लेयर हैं। बाकी फास्ट बॉलर अगर अल्जारी जोसेफ खेलते हैं, कुलदीप सिंह खेलते हैं तो हम देखेंगे, लेकिन I have gone here for the main bowlers as well as मुझे विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दिख रहे हैं, कैचेस कर सकते हैं विकेट कीपर, तो रिद्धिमान साहा और सैमसन की हैं, बटलर ओपनिंग पे हैं। कप्तानी वाइस कप्तानी सी के लिए आप पास बहुत सारे प्लेयर्स हैं दोस्तों। आप पास यहाँ पे सबसे पहले बटलर हैं, देन हार्दिक पांड्या है और राशिद खान है, ठीक है, ये तीन की प्लेयर्स हैं। ग्रैंड लीग में आप क्या करोगे, अगेन मैं फिर से बता देता हूँ, ओवरकास्ट कंडीशन फास्ट बॉलर्स को फायदा दोगे। मैंने स्मॉल लीग में अपनी कप्तानी हार्दिक पांड्या को दिया, वाइस कैप्टनसी बटलर को दिया। अगर मैच छोटा जाता है तो हार्दिक पांड्या सीधा टॉप ऑर्डर में आ जाएंगे, वन डाउन भी आ सकते हैं, और जरूरत पड़ी तो साहा को डिमोट करके ओपनिंग भी। मान लो पांच ओवर का मैच हुआ तो आपको भी पता है हार्दिक पांड्या ही टॉप पे आ जाएंगे, बिकॉज रेन चांसेस है। मेरी टीम में हाई अमाउंट ऑफ चेंजेस के चांसेस भी हैं रेन के साथ साथ, तो जरूर टेलीग्राम में जुड़ जाए वीडियो की डिस्क्रिप्शन से, और टॉप के कमेंट में भी आपको दोस्तों टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो कंजूसी ना करते हुए यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि वहीं पे सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आती है दोस्तों। जल्दी से आ जाएं।